गेहूं की बुवाई का समय चल रहा है और गेहूं की बुवाई के समय किसान भाई जल्दबाजी में कुछ ऐसी गलतियां हैं जो कर देते हैं जिससे किसानों को बाद में नुकसान होता है। किसान साथियों, अगर आप भी गेहूं लगाने की सोच रहे हैं तो गेहूं की बुवाई के समय कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है, जिससे शुरुआत से ही गेहूं की जो फसल है वो एकदम हरी भरी रहेगी, पौधे में काफ़ी अच्छा फुटाव आएगा, इस साल गेहूं की पैदावार ज़्यादा निकलेगी। किसान साथियों, वीडियो को अंत तक देखिए। जो नए साथी हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं, वीडियो को लाइक जरूर करें। किसान साथियों, गेहूं की बुवाई के लिए सबसे ज़रूरी बात है बुवाई का सही समय और बुवाई का तरीका। किसान साथियों, गेहूं की बुवाई का समय वैसे तो चल रहा है क्योंकि नवंबर का महीना शुरू हो चुका है, लेकिन अभी भी कई क्षेत्रों का तापमान बहुत ज़्यादा है, जिस कारण दिन में गर्मी पड़ रही है और रात को उतनी ज़्यादा ठंड नहीं पड़ पा रही है। गेहूं की फसल के लिए बुवाई का जो सही समय है वो एक नवंबर से 25 नवंबर के आसपास का है। लेकिन अगर आपके क्षेत्र में भी मौसम में बदलाव नहीं आया है तो किसान भाई जल्दबाजी में गेहूं की बुवाई ना करें, दो से चार दिन निकलने दें, उसके बाद आप पाँच से दस नवंबर के मध्य गेहूं की बोवनी कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ पर अच्छी ठंड पड़ने लगी है तो इस समय पर गेहूं की बुवाई कर सकते हैं। इसके अलावा बुवाई का सही तरीका आपको पता होना चाहिए। बहुत से किसान भाई गेहूं की बुवाई सीड ड्रिल मशीन से करते हैं, यह तरीका काफ़ी बढ़िया तरीका है। लेकिन किसान भाइयों, सीड ड्रिल मशीन से गेहूं की बुवाई करते समय ज़्यादा गहराई पर गेहूं की बुवाई ना करें। साथ ही जो बीज दर आप रखते हैं वो वैरायटी के अनुसार रखें। कुछ ऐसी वैरायटियाँ हैं जैसे कि एच आई सत्तासी उनसाठ पूसा तेजस, जिसमें फुटाव कम आता है, इसलिए इस वैरायटी की थोड़ी सघन बोवनी करना चाहिए। इसके अलावा कुछ ऐसी वैरायटियाँ होती है जिनमें काफ़ी बढ़िया फुटाव आता है, उनमें आप सघन बुवाई ना करें, उनकी बीज दर थोड़ी कम रखें। इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिए। इसके अलावा किसान साथियों, गेहूं की बुवाई के समय संतुलित खादों का प्रयोग जरूर करें। किसान साथियों, इस वर्ष डीएपी की कमी के चलते किसान भाई डीएपी का प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन किसान साथियों, गेहूं की बुवाई के समय अगर आपने सही समय पर सही पोषक तत्वों की पूर्ति अपने खेत में नहीं की तो बाद में कुछ भी कर ले, लेकिन उन पोषक तत्वों की पूर्ति खेत में नहीं होगी। बुवाई के समय जिन भी चीज़ों का प्रयोग किया जाता है उनका रिजल्ट काफ़ी बढ़िया मिलता है, लंबे समय तक रिजल्ट मिलता है। किसान साथियों, गेहूं की बुवाई के समय आप एन पी के बारह बत्तीस सोलह के साथ गेहूं की बुवाई कर सकते हैं, जिससे खेत में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की पूर्ति हो जाती है। इन पोषक तत्वों के अलावा गेहूं की फसल को किसी भी अन्य खाद की आवश्यकता नहीं होती है। तो अगर आप भी गेहूं लगाने की सोच रहे हैं तो इन बातों का ध्यान रखिए, जिससे निश्चित तौर पर आपको फ़ायदा मिलेगा, गेहूं की पैदावार ज़्यादा निकलेगी। किसान हित में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।